हेलो दोस्तों, मैं अर्चना अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे। आज मैं आपको Navratri में अष्टमी और नवमी वाले दिन जो कन्या खिलाई जाती हैं उसके बारे में कुछ जानकारी देने जा रहे हैं। कुछ लोगों के घरों में अष्टमी को कन्या खिलाई जाती हैं और कुछ लोगों के घरों में नवमी को। जैसी आपकी परंपरा हो उसी हिसाब से आप कन्या खिलाइए। तो कन्या खिलाने से पहले कुछ बातों को ध्यान में रखना चाहिए, जो छोटी-छोटी बातें हैं लेकिन बहुत काम की हैं, वो मैं आज आपसे शेयर करने जा रही हूँ। जैसे कि कन्या खिलाने के लिए आप जब कन्याओं को आमंत्रण देने जाइए अपने घर में कन्या खिलाने के लिए, तो ध्यान रखिए कन्याओं की उम्र जो है दो से दस साल के बीच में होनी चाहिए, वो सबसे अच्छी मानी गई है। वैसे तो नौ की संख्या में कन्याओं को न्योता दे के आना चाहिए, लेकिन अगर नहीं मिल पाती हैं तो आप सात या पाँच को भी खिला सकते हैं। लेकिन अगर आपको नौ कन्या मिल जाती हैं तो इससे अच्छी और कोई बात नहीं है। और इन नौ कन्याओं को नौ दुर्गा मानकर ही इनकी पूजा करी जाती है और इसी हिसाब से इनकी उम्र के अनुसार इनके नाम भी होते हैं माताओं के। तो अगर आप दो से नौ दस साल की कन्या को खिलाते हैं तो उन माताओं के नाम भी ऐसे ही होते हैं, जैसे दो साल की कन्या को कुमारी कहा जाता है, तीन साल की कन्या को त्रिमूर्ति, चार साल की कन्या को कल्याणी, पाँच साल की कन्या को रोहिणी और छः साल की कन्या को कालिका, सात साल की कन्या को चंडिका और आठ साल की कन्या को शांभवी और नौ साल की कन्या को दुर्गा का रूप माना जाता है, जबकि दस साल की कन्या को सुभद्रा कहा जाता है। इसी तरह से हर साल के हिसाब से कन्याओं के अलग-अलग रूप दुर्गा माँ के मान के उनको पूजा जाता है। इसी तरह से जो है अगर आपको भगवती माँ को प्रसन्न करना है तो आपको अपने नौ दिन की पूजा के बाद कन्या अवश्य खिलाना चाहिए। कहते हैं माँ कन्या खिलाने से जितनी खुश होती हैं उतनी पूजा पाठ से भी नहीं होती, जितनी आप अगर उन कन्या खिला देते हैं और कन्याओं की पूजा करते हैं उससे प्रसन्न हो जाती हैं। कन्याओं को प्रसाद में हलवा, पूड़ी, चना, खीर और ये सब खिलाना चाहिए। और इसको खिलाने का तरीका ये है कि आप कन्याओं को आमंत्रण देके प्रेम पूर्वक अपने घर में बुलाइए। जब कन्याएं आपके घर में आएँ तो चाहे तो आप कलश लोटे में जल लेकर उनके पाँव धुलाइए और स्वच्छ कपड़े से पोंछिए और फिर अंदर ले जाइए। नहीं तो आप एक थाली में पानी भर के रख दीजिए, कन्याएं उसमें अपने पैर रख रख कर तब आपके घर के अंदर आएँ, तब आप उनके माथे में कुमकुम रोली से तिलक लगाइए और अक्षत छिड़किए, फिर प्यार पूर्वक उनको बैठाइए जहाँ पे आपने उनके भोजन की व्यवस्था करी है। फिर प्यार से जो है उनको टीका लगाने के बाद बैठाकर उनको रक्षा सूत्र बांधिए और जो लाल चुन्नी आप लाए हैं वो उनको उड़ाइए। और प्यार से अगर आप कुछ और भी उनके लिए गिफ्ट लाए हैं, बहुत से लोग चूड़ी देते हैं, बहुत से और स्टेशनरी के सामान देते हैं, जो भी आप गिफ्ट लाए हैं वो दीजिए और उनको आदरपूर्वक जो भी आपने बनाया है वो परोस के खिलाइए और प्यार पूर्वक उनको कुछ दक्षिणा देकर उनके पैर छूकर उनको विदा कीजिए। इस प्रकार से आप अपनी कन्याओं को सफलतापूर्वक कर सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको जानकारी ज़रा सी भी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों।